हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे OPPO A94 के बारे में। आज का टॉपिक है इस कॉल रिकॉर्डिंग से रिलेटेड। ज़्यादा जो मैं कुछ नहीं बोलूँगा क्योंकि ये फ़ोन इंडिया में लॉन्च नहीं किया गया है, बट ये ज़्यादातर वीडियो जो है अदर कंट्री में चलेगी, तो ज़्यादा मैं बोलूँगा नहीं, सिंपली मैं बताऊँगा क्योंकि काफ़ी सारे लोगों को मेरी बातें समझ में नहीं आएगी। सो वीडियो स्टार्ट करते हैं, उससे पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल का आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। ओके, तो यहाँ पे हम बात करेंगे कॉल रिकॉर्डिंग के बारे में। तो बेसिकली मैं दो कैटेगरी यहाँ पे आप लोग को बताने वाला हूँ। फर्स्ट हो गया ऑटोमेटिक, सेकंड हो गया मैनुअल। ओके, तो सबसे पहले हम बात करते हैं ऑटोमेटिक के बारे में। तो आप लोग को सिंपली फ़ोन मैनेजर ओपन करना है। यहाँ पे आप लोगों को टू डॉट मिलेगा, इस पर क्लिक कर देना है। आप लोगों को सिंपली कॉल सेटिंग में चले जाना है। उसके बाद यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा हमें कॉल सेटिंग में कॉल रिकॉर्डिंग का, इस पर क्लिक कर दीजिएगा। यहाँ पे आ गया। यहाँ पे जो फर्स्ट ऑप्शन होता है रिकॉर्ड स्पेसिफिक नंबर्स का, तो यहाँ पे आप लोग कुछ कुछ ऐसे नंबर ऐड कर सकते हैं जिनमें आप लोग कॉल रिकॉर्ड करना चाहते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने नंबर ऐड किया, ओके, तो जैसे अगर मैंने नंबर को ऐड किया हूँ तो अब ऑटोमेटिक मेरे फ़ोन में जब भी इनकमिंग कॉल हुई, आउटगोइंग कॉल हुई, ऑटोमेटिक इस नंबर पे कॉल रिकॉर्ड होना स्टार्ट हो जाएगी। ओके, अगर मैं इसको रिमूव करना चाहूँ तो यहाँ पे मैं टू डॉट पे क्लिक करूँगा, एडिट पे क्लिक करके इसको यहाँ से मैं रिमूव कर दूँगा। उसके बाद अननोन नंबर्स पे आप लोग कॉल रिकॉर्ड कर सकते हैं, चाहे तो आल कॉल्स को रिकॉर्ड कर सकते हैं। यहाँ पे मैक्सिमम रिकॉर्डिंग की लिमिट देखने को मिलती है वन थाउजेंड से लेके थ्री थाउजेंड तक। नो लिमिट भी देखने को मिलती है, नो लिमिट में अनलिमिटेड आप लोग के फ़ोन में कॉल रिकॉर्ड होगी। उसके बाद व्यू कॉल रिकॉर्डिंग्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप लोग हिस्ट्री चेक कर सकते हैं कि आज तक आप लोगों ने कितनी कॉल रिकॉर्डिंग यहाँ पे किया है। ओके, तो यहाँ पे आप लोग चेक कर सकते हैं। तो ये था ऑटोमेटिक तरीका। मैनुअल तरीके में बेसिकली क्या होगा, जैसे ही आप लोग को ये जो दिख रहा है ना स्क्रीन, इसमें आप लोग को यहीं पे जो रिकॉर्डिंग का ऑप्शन देखने को मिलेगा। ओके, मैनुअल तरीके में तो इस टाइप से आप लोग कॉल को रिकॉर्ड कर पाएंगे। ओके, एंड कॉल रिकॉर्डिंग वाला टॉपिक जो है कवर हो चुका है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.